Welcome to Chemistry Planet. आज हम लेबॉरेटरी में प्रिपेयर करने वाले हैं Ammonium Molybdphospate Dodecahydrate. इसके लिए हम सबसे पहले पाँच ग्राम सोडियम फॉस्फेट लेंगे और उसको 30 एम एल हॉट वाटर में डिज़ोल्व करेंगे। आप 25 एम एल भी ले सकते हैं। चलो हमने यहाँ पे 30 एम एल ले लिया हॉट वाटर और इसको डिज़ोल्व किया सोडियम फॉस्फेट को। इसके बाद में आप पाँच ग्राम अमोनियम मॉलिब्डेट लेंगे और उसको भी 30 एम एल वाटर में डिज़ोल्व करेंगे। जैसे यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ, ये ले लिया हमने, अभी 25 ले लिया पहले, उसके बाद में अमोनियम मॉलिब्डेट डाल दिया इसमें और इसको हॉट वाटर में डिज़ोल्व करना शुरू कर दिया। अमोनियम मॉलिब्डेट में थोड़ा सा और पानी डालेंगे हम, पाँच एम एल। उसके बाद में अगर ये डिज़ोल्व नहीं हुआ तो आप इसको थोड़ा सा हीट और कर सकते हैं अमोनियम मॉलिब्डेट को। हीट करने के बाद में ये डिज़ोल्व हो जाएगा। जो ही ये डिज़ोल्व हो जाए तो इन दोनों को मिक्स करेंगे, यानी हम अमोनियम मॉलिब्डेट में अब ऐड कर देंगे सोडियम फॉस्फेट का सोल्यूशन थर्टी एम एल। ये हम ऐड कर रहे हैं इसमें, मिक्स करना है और इसके बाद में थोड़ा स्टायर करेंगे। स्टायर करने के बाद में इन सॉल्यूशंस को थोड़ा सा कूल कर देना पहले। ये स्टायरिंग कर रहे हैं और ये मिक्स हो रहे हैं। हाँ, मिक्स करने के बाद थोड़ा सा कूल करेंगे। कूल करने के बाद में इसमें ऐड करेंगे हम डाइल्यूट एच एन ओ थ्री, यानी dilute nitric acid drop wise add कर देंगे। ड्रॉप वाइज तब तक ऐड करेंगे जब तक इसका कलर फेंट येलो हो जाए। और आप इसका पीएच भी चेक करेंगे, इसका पीएच बिल्कुल एसिडिक होना चाहिए। पीएच दो के बराबर हम लिटमस पेपर से चेक कर सकते हैं। नाइट्रिक एसिड हम ड्रॉप वाइज ऐड कर रहे हैं इसमें, इस सोल्यूशन में, यानी दोनों चीज़ों को मिक्स करना है, उसके बाद में नाइट्रिक एसिड ऐड करना है, बस सिंपल सा प्रोसीजर है। अभी फेंट येलो कलर आना शुरू हो गया, थोड़ा सा नाइट्रिक एसिड डाल दिया हमने। ये तकरीबन दस एम एल के आसपास, पाँच से दस एम एल लगेगा आपको। हम थोड़ा थोड़ा ऐड कर रहे हैं इसमें। ये फेंट येलो कलर आना शुरू हो गया। पीएच चेक करेंगे। हाँ, ये फेंट येलो कलर आना शुरू हो गया। इसका पीएच चेक करेंगे।
आपका लिटमस पेपर रेड दिखना चाहिए। लिटमस पेपर का टुकड़ा हमने रखा, ये इस पे डाल दिया। हाँ, अभी ये थोड़ा सा येलोइश आ रहा है, अभी पूरी तरह रेड नहीं हुआ। ये पूरा रेड हो जाना चाहिए, यानी पीएच टू के आसपास होना चाहिए। अब हम इसमें थोड़ा सा नाइट्रिक एसिड और डाल, डाल रहे हैं और अब ये जो येलो कलर है ये आपको दिखना शुरू हो जाएगा। हाँ, ये आ रहा है, इसमें yellow colour, yellow colour solution हो गया। इसमें अब सस्पेंशन बनना शुरू हो गया। अगर आप इसको कुछ देर के लिए रखेंगे तो येलो हो जाएगा। हाँ, ये येलो होना शुरू हो गया। और इसके बाद में इसको थोड़ा सा हीट करना है, हॉट वाटर में रखना है कुछ देर के लिए, 10 से 15 मिनट। ये येलो हो गया, 10 से 15 मिनट रखेंगे आप हॉट वाटर में तो इसमें येलो पीपीटी बन जाएगा, येलो प्रेसिपिटेट। 15 मिनट के बाद में देखिए कैसे येलो प्रेसिपिटेट आ गया, बिल्कुल ऑरेंज जूस जैसा लग रहा है यहाँ पे ये, सॉरी मैंगो जूस। उसके बाद में इसको कूल करना, कूल करने के बाद में इसको फिल्टर कर देंगे। अभी हमने थोड़ा सा डाल दिया इसमें, हाँ ये फिल्टर पेपर लिया, फिल्ट्रेटिंग फनल। अब नीचे देखो ट्रांसपेरेंट सोल्यूशन आएगा, ये नीचे का सोल्यूशन ट्रांसपेरेंट और प्रेसिपिटेट ऊपर आएगा। ये जो प्रेसिपिटेट है ये है Ammonium Molybdphospate Dodecahydrate. I hope आपने इसको एंजॉय किया, आपको ये समझ में आ गया। Thank you.